Hello everyone, so very good morning, good evening and good afternoon to all of you. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार। तो आज आएंगे भाई साहब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाला टॉपिक जिसके बारे में आप सभी लोग बोल रहे थे कि सर हमें ये जानना है कि CSEET जो है इसमें रजिस्ट्रेशन करने का जो प्रोसेस है वो क्या होता है, रजिस्ट्रेशन करने की जो आखिरी वाली डेट है वो कौन से वाली रहेगी और सर फीस जो है वो हमें कितना पे करना पड़ेगा वगैरह वगैरह वगैरह, सारी की सारी बातें यानी कि CSEET को लेके हमारे दिल में क्या कर दीजिए, क्लियर जो है वो यहाँ पे आप कर दीजिएगा, ताकि हम एकदम चैन से बिना किसी टेंशन के सही टाइम पे सारे काम सही तरीके से कर पाएं और अपना एग्जाम जो है वो बड़े टाइम पे दे पाएं और प्रॉपर तरीके से दे पाए, राइट। तो here we go भाई साहेब, ये वाला जो वीडियो आपके सामने आ रहा है इस वीडियो में आपके सारे के सारे सवालों को जवाब जो है वो यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे बात करूं मोटा मोटी हिसाब किताब, तो एग्जाम्स के बारे में, last date of the registration के बारे में, फीस के बारे में, सिलेबस के बारे में, पासिंग क्राइटेरिया के बारे में, प्रिपरेशन किस तरीके से आपको करनी है उसके बारे में, और कैसे आप यहाँ पे बेस्ट स्कोर जो है वो लेके आ सकते हैं एग्जाम के अंदर और एक ही झटके में CSEET को पास कर सकते हैं, इस चीज के बारे में हम डिस्कशन जो है वो इसी वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिएगा। और हाँ, ये भी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस चैनल को जिसका नाम है CSCARTINDIA, इसे आप फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बाजू में आपको बेल आइकन दिया गया है उस आइकन को भी आप प्रेस कर दीजिएगा, ताकि किसी भी टाइप की कोई भी जो वीडियो आती है आपके लिए जो इंपॉर्टेंट वाले रहेगी उस वीडियो को आप गलती से भी क्या ना करें, मिस ना कर दे, इस बात को इंश्योर करने के लिए, ठीक है। चलिए वैसे तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ किसके बारे में, एग्जाम्स के बारे में, तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। साल में चार बार एग्जाम होते हैं भाई साहब। एक एग्जाम जो है वो आपका होता है नवंबर में, यानी कि अगर मैं 2024 के हिसाब से बात करूंगा तो नवंबर के अंदर एग्जाम जो है वो होने वाला होगा। फिर इसके बाद में अगला जो एग्जाम यहां पे होगा ये एग्जाम होने वाला होगा कब, जनवरी 2025 में। सेम ऐसे ही अगर मैं बात करूंगा तो इसके बाद में मई 2025 में, और फिर इसके बाद में अगर मैं बात करूंगा तो जुलाई 2025 में। यानी कि सर बोले अगला अगर मैं एग्जाम के बारे में बात करूं तो कुल मिला के 1, 2, 3 और 4, ये चार ऑप्शन जो है वो आपके पास में यहाँ पे आने वाले। लेकिन सर अगला ही एग्जाम जो हमारा है वो कौन सा होगा, नवंबर 2024 का होगा। तो what is the last date sir, आखिरी डेट कौन सी होगी जिसमें कि हम एडमिशन जो है वो ले सकते हैं अपना एग्जाम नवंबर 2024 में देने के लिए? तो लास्ट डेट आपका रहेगा कब, फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर। अगर 15 अक्टूबर तक ICSI की वेबसाइट पे जाके आपने एडमिशन का जो काम है वो यहाँ पे कर लिया तो ऐसे केस में आप अपना एग्जाम जो है वो नवंबर में दे पाएंगे। सर एग्जाम नवंबर में कब होने वाला होगा तो ये भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूं कि ये यूजुअली आपका होता है सेकेंड सैटरडे को, यूजुअली अगर मैं बात करूंगा। लेकिन अगर जो सेकंड वाला सैटरडे वो बहुत दूर है तो ऐसे केस में जो फर्स्ट सैटरडे आपका रहता है उस महीने का, उसी दिन आपका एग्जाम जो है वो हो जाता है।
अंडरस्टूड पॉइंट, ठीक है साहब, चलिए बहुत ही बढ़िया। फिर इसके बाद लेकिन अगर 15 अक्टूबर तक एडमिशन नहीं कर पाए तो क्या होगा सर? तो ऐसे केस में आपके पास में अगला मौका आएगा, यानी कि 16 अक्टूबर से लेके अगर 15 दिसंबर तक आप एडमिशन लेते हैं तो जनवरी 2025 में मौका जो है वो आप, आपको मिलेगा। फिर इसके बाद में अगर 15 दिसंबर को आपने मिस कर दिया तो 16 दिसंबर से लेके 15 अप्रैल तक अगर आप एडमिशन लेते हैं तो मई 2025 में एग्जाम जो है ये आपको देने को मिलेगा। और अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे इस डेट को मिस कर दिया तो 16 अप्रैल से लेके 15 जून तक अगर आप एडमिशन लेते हैं तो आप जुलाई के अंदर एग्जाम जो है वो दे पाएंगे। और अगर आपने ये डेट को मिस कर दिया तो वापस से क्या होगा, नवंबर 2025 जो आपका होगा वो वहां पे आ जाएगा, जिसमें कि आप एग्जाम जो है वो दे पाएंगे। गॉट द पॉइंट? बोल ठीक है साहब। सर फीस कितनी लगने वाली होगी? कुल मिला के दो हजार रुपए की जो फीस है वो आपके यहाँ पे लगेगी। सर एडमिशन करने के अगर मैं प्रोसेस के बारे में बात यहाँ पे करूं तो बोले प्रोसेस जो है वो यहाँ पे क्या रहने वाला होगा, तो भाई साहब ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले आपको एक वेबसाइट पे जाना है, वेबसाइट का नाम क्या है, I C S I dot E D U. अगर आप यहाँ पे ऊपर जाएंगे तो लिखा हुआ क्या मिलेगा, I C S I dot E D U. यहां जाने के बाद में आपको यहाँ पे ऑनलाइन सर्विसेज दिखाई देगा, आप इसके ऊपर टिक कर दीजिएगा। जैसे ही आपने इसके ऊपर टिक किया तो आपको यहाँ पे जो सबसे पहला टैब दिखाई दे रहा है रजिस्टर फॉर CSEET, आप इसके ऊपर क्या कर देंगे, क्लिक कर देंगे। जैसे ही आपने इसके ऊपर क्लिक किया तो अगला पेज आपको यहाँ पे शो होगा जिसमें आपसे डॉक्यूमेंट्स के बारे में कहा जाएगा कि इंश्योर कर लीजिएगा आपके पास में ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये अवेलेबल हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट है sir? Photograph, signature, date of birth, admit card, ten plus two pass का सर्टिफिकेट, कैटेगरी सर्टिफिकेट आप तभी यहाँ पे टिक कीजिएगा जब आपके पास में एक्चुअल में है, अदरवाइज यहाँ पे आप टिक मत कीजिएगा, नहीं तो फिर आगे चल के डॉक्यूमेंटेशन में आपको प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। फिर इसके बाद में आइडेंटिटी प्रूफ जो है, आधार कार्ड वगैरह जो भी आपका रहेगा वो आप कर लीजिएगा। हाँ, ये ध्यान रखिएगा कि जो भी आप यहाँ पे पीडीएफ में फाइल अपलोड करने वाले हैं उसका जो साइज आपका होगा वो दो एमबी से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। और अगर मैं बात करता हूं फोटोग्राफ के बारे में तो उसका जो साइज होगा वो बीस केबी से पचास केबी के बीच में होना चाहिए। और अगर आप सिग्नेचर के बारे में बात करोगे तो दस केबी से बीस केबी के बीच में उसका जो साइज आपका है वो यहां पे रहना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पे बात करूं तो ये बहुत ध्यान से देखिएगा भाई साहब, आप यहां पे देखोगे कि अपन ने क्या किया, सबसे पहले यहां पे जो टिक करना था वो कर दिया। अब चूंकि मैं जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता हूं तो मैंने ये वाले बॉक्स को टिक नहीं किया, अगले वाले को टिक कर दिया, ठीक है, कि भैया ये डॉक्यूमेंट मेरे पास में क्या है, अवेलेबल है। ये करने के बाद में आपका जो अगला पेज है वो यहाँ पे आएगा। ध्यान दीजिएगा, ऊपर में अगर आप देखोगे तो basic detail, fees detail, document detail, preview और लास्ट आपका यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कौन सा, पेमेंट करने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आता है, सबसे पहली बात सर मैं न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहता हूँ। कई बार ऐसा हो सकता है कि आपने बाकी इंफॉर्मेशन डाल दी लेकिन लास्ट में जाके पेमेंट नहीं किया, तो आपको यहाँ पे टिक करना पड़ेगा। जब आप यहाँ पे टिक करोगे तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर जो टेम्परेरी बेसिस पे आपको मिलता है वो आपको डालने के लिए कहा जाएगा। तो जो इंफॉर्मेशन ऑलरेडी आपने फिल कर दिया होगा वो इंफॉर्मेशन यहाँ पे ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, फिलअप हो जाएगी, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे बात करूं तो मैंने अपना क्वालिफिकेशन डाल दिया, आधार नंबर डालना जरूरी नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्टार मार्क नहीं है सर।
जिन जिन चीजों के ऊपर आपको स्टार मार्क दिखाई देता है वो सारी इंफॉर्मेशन आपको डालना कंपलसरी है, और जिनके ऊपर स्टार मार्क नहीं दिखाई देता है वो नहीं डालोगे तो भी काम आपका हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में मिस्टर हो, मिस हो या फिर मास्टर हो एज द केस में भी। फिर इसके बाद में आपका नाम, middle name, last name, gender, फिर इसके बाद में कैटेगरी, जनरल कैटेगरी या फिर आपकी जो भी कैटेगरी होगी, अगर उस कैटेगरी का सर्टिफिकेट आपके पास में है तो ही आप वहां पे सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो फिर जनरल पे टिक जो है वो आप कर दीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ के बारे में अगर मैं बात करूंगा तो जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, अंडरस्टूड पॉइंट, ठीक है साहब। फिर इसके बाद में नेशनलिटी, ऑब्वियसली बात है सर इंडिया के हैं, इंडिया के बाहर के जो लोग हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर इसके बाद में आपका जो मोबाइल नंबर है चेक कर लेना क्या ये प्रॉपर आपका मोबाइल नंबर है टेन डिजिट का, जो मैंने नंबर डाला है ये मेरा नंबर है मेरे भाई, तुम्हारा नहीं है, तो तुम वहां पे मत डाल देना, ठीक है। अपना खुद का फोन नंबर या फिर आपके मम्मी या पापा जिनका फोन आपके पास में ज्यादा एक्सेसिबल है वो फोन नंबर आप वहां पे डाल दीजिएगा, ताकि जो भी कम्युनिकेशन आईसीएसआई की तरफ से आता है तो उसको आप यहाँ पे प्रॉपरली देख सको, ठीक है। फिर इसके बाद में दोबारा डाल दीजिएगा ईमेल आईडी जिस पर आप चाहते हैं कि आईसीएसआई आपसे कम्युनिकेट करे, और उसी चीज को दोबारा से यहाँ पे क्या कर देंगे, कंफर्म भी कर देंगे। फिर इसके बाद में ये ध्यान दीजिएगा सीएसडब्ल्यूटी एग्जाम का सेंटर, एक बात यहाँ पे बहुत ध्यान से सुनिएगा, ऑल्दो आपको यहाँ पे एग्जाम सेंटर सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है, जो कि आप अपने घर के आसपास का जो भी सेंटर होगा उसको आप चूज करेंगे, या पूरे कंट्री में आपको जहां पे भी एग्जाम देना होगा वो आप चूज करेंगे। लेकिन let me tell you one thing, क्या आपका जो सीएसडब्ल्यूटी का एग्जाम होता है ये आपका होता है रिमोट प्रॉक्टर मोड के थ्रू। किसके थ्रू होता है? रिमोट प्रॉक्टर मोड के थ्रू। मतलब आपको जैसे कोरोना के टाइम पे आपके ग्रेजुएशन के एग्जाम में या ट्वेल्थ के एग्जाम में या टेंथ के एग्जाम में या इलेवेंथ के एग्जाम में घर बैठे बैठे पेपर दिलवाया था ना, बस ऐसे ही पेपर आपका होने वाला। लेकिन सर वो पेपर जो था उसमें बहुत सारे लूपहोल्स थे, चीटिंग आप कर सकते थे, बाकी सब चीजें कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होने वाला। यहाँ पे पूरी चीजें जो है वो ध्यान रखी जाएगी। अगर आप थोड़े बहुत भी इधर उधर नजर हिलाते हुए पाए गए तो आपका पूरा पेपर जो होता है वो कैंसिल हो जाता है, और फिर आपको क्या करना पड़ेगा, दोबारा फीस डालनी पड़ेगी, फिर से आपको एडमिशन जो है वो वहां पे लेना पड़ेगा और फिर आपको चीजें करनी पड़ेगी, ठीक है। बट स्टिल ध्यान दीजिएगा, आईसीएसआई का मूड कब चेंज हुआ पता नहीं भाई साहब। आज बोल रहे कि घर बैठे बैठे आपका पेपर करवाने वाले, लेकिन कल को जाके अगर आपका जो पेपर वो फिजिकल करवाया तो सेंटर जो है वो आप सोच समझ के यहाँ पे क्या करेंगे, सिलेक्ट जो है वो कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए खुद ही बता दिया, kindly note that CSWT will be conducted through the online remote proctored mode. तो फिर सेंटर की जरूरत यहाँ पे क्या है सर? सब बोले आपका जो सेंटर होगा वहीं पे ही बोले भाई साहब आपको टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए उन लोगों को बैठाया जाएगा और वो आपको असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे। तो पर सेंटर के हिसाब से अगर बात करेंगे तो देखा जाएगा कि कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एडमिशन वहां पे लिया है। फिर इसके बाद में कैटेगरी जनरल वाली बोले भाई साहब, अच्छा ये तो अपना हो ही गया था, कहां तक, यहां तक। फिर इसके बाद सर, सर करस्पॉन्डेंस एड्रेस, अब ये बहुत ध्यान से सुनो, जब आप आईसीएसआई में एडमिशन लेते हो और दो हजार रुपए जब आप पे करते हो तो आईसीएसआई प्रिंटेड फॉर्मेट में आपके पास में एमसीक्यू की दो किताबें जो हैं, एमसीक्यूज की दो किताबें जो हैं वो आपको भिजवाता है, ताकि उनसे आप एमसीक्यूज का प्रैक्टिस जो है वो कर सको। अब एमसीक्यू की, की किताब जो है वो आपके घर पे आनी चाहिए, तो इसके लिए आपको अपना एड्रेस एकदम सही वाला प्रॉपर पिन कोड के साथ में, ठीक है, और प्रॉपर एड्रेस, मैंने यहाँ पे प्रॉपर एड्रेस नहीं डाला है, क्यों? मेरे को किताब चाहिए नहीं, मैं तो खाली आपको दिखा रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। लेकिन आपका काम यहाँ पे क्या है कि जो आपके आधार कार्ड पे प्रॉपर एड्रेस दिया हुआ होगा सर, जिसके बेसिस पे आपके पास में अमेजॉन के या फिर फ्लिपकार्ट के या फिर बाकी और जो पार्सल वगैरह वो सब आते होंगे, वैसे ही आप यहाँ पे भी क्या कर देंगे, डाल देंगे, ठीक है। और ये डालने के बाद में फिर आप क्या करोगे, यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर दोगे। जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो अगला जो पेज आएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पेज का स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा या फोन से आप फोटो ले लीजिएगा। क्यों सर? यहां पे आपको नाइन डिजिट का या टेन डिजिट का एक नंबर जो दिखाई देगा। कितने डिजिट का देख लेते हैं इसको एक बार, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ डिजिट का नंबर जो होगा वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। और यही जो नंबर आपका है ना, इसको आप अपना एडमिशन नंबर, इसको आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो मान के चल लीजिएगा। ऑल्दो यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिए, क्या sir your request is in process, you will receive a confirmation mail और एसएमएस शॉर्टली। कोई मैसेज नहीं आता, कोई मेल नहीं आता, ध्यान रखिएगा, कोई मैसेज नहीं आता, आया तो आ गया, नहीं आया तो नहीं आया। 90% बच्चों की बात अगर मैं करूंगा तो किसी टाइप का कोई मैसेज या मेल जो है ये आपको कंफर्मेशन के लिए वहां पे नहीं आता। तो सर आप इसका फोटो लेके रख लो, जब आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा तो उसी टाइम पे प्रिंट रिसिप्ट करके आता है, तो उसी प्रिंट रिसिप्ट पे आपको ये वाला जो आईडी होगा ना वो वहां पे भी दिख जाएगा। गॉट द पॉइंट? बस वही है, वही चाहिए अपने को फिलहाल के लिए। और फिर उसके बाद जब आपका एग्जाम का टाइम आएगा तो वो टाइम पे फिर आपके पास में मेल वगैरह जो है ना वो आईसीआईसीआई से आते हैं, उसके पहले कुछ नहीं आता है, ठीक है। चलिए, तो ये ध्यान रखिएगा मेरे भाई कि आपको यहाँ पे क्या करना है। सबसे पहली बात तो ये जो नंबर आपका है आप इसको स्टोर करके रखेंगे, सबसे पहली चीज। और दूसरा अगर मैं बात यहाँ पे करूंगा तो किसी मैसेज का या किसी मेल का वेट आप वहां पे नहीं करोगे, बस आपके पास में ये आना चाहिए, इस बात को आप वहां पे ध्यान में रखेंगे। ये आ गया, इसके बाद में आप क्या कर लो, नेक्स्ट कर लो भाई साहब। जब आप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे आपको फीस की डिटेल आएगी। सर फीस देखिएगा यहाँ पे ध्यान से, how did you come to know about company secretary course, तो जैसे भी आपको पता चला होगा यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो बहुत सारे ऑप्शन वहां पे आएंगे और आप उसको क्या कर लेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे। फिर इसके बाद में sir ICSI classes for CSWD best faculties and nominal fees. अब भैया सीधी सीधी बात है, CSCARTINDIA का प्लेटफॉर्म जो कि इंडिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म है, अगर ये हमको फ्री ऑफ कॉस्ट शुरू से लेके आखिर तक सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा है, पूरा का पूरा सिलेबस पढ़ा के दे रहा है, वो भी एक बार नहीं बल्कि दस बार, तो हम नॉमिनल वाली फीस भी क्यों पे करें? गॉट द पॉइंट. तो आप क्या करेंगे, इसके ऊपर नो पे टिक जो है वो आप यहाँ पे कर देंगे, तो आपको यहाँ पे जो अमाउंट होगा वो कितना दिखाई देगा, दो हजार रुपए का अमाउंट जो दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे फीस डिटेल जो है वो आपको यहाँ पे ब्रेकडाउन करके दिया हुआ है। CSWD advance classroom teaching, ये आपने यहाँ पे अगर चाहिए तो आप यहाँ पे टिक कर दोगे, नहीं तो फिर छोड़ दीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में सीएसडब्ल्यूडी रेफरेंस बुक, सर ये कंपलसरी है, पांच सौ रुपए लगेंगे ही लगेंगे। फिर इसके बाद में स्टडी मटेरियल ऑफ सीएसडब्ल्यूडी अगर आपको चाहिए तो आप इस पर टिक कीजिएगा, ठीक है। और पहले से टिक हुआ आता है, अगर आपको नहीं चाहिए तो अनचेक कर दीजिएगा। तो सर चाहिए कि नहीं चाहिए? नहीं चाहिए, जरूरत नहीं है मेरे भाई। आपको इस, इस तरीके से पढ़ा के दिया जाएगा कि आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और पीडीएफ जो है वो आईसीआईसीआई खुद ही प्रोवाइड करता है। अगर आप सिंपल तरीके से आईसीआईसीआई की वेबसाइट पर जाते हो, कौन सी वेबसाइट? icsi.edu, ठीक है। अगर आप यहाँ पे जाओगे और यहाँ जाने के बाद में अगर आप जाते हो कहाँ पे, एकेडमिक पोर्टल पे, यहाँ जाने के बाद में अगर आप जाते हो CSEET पे और इस पे क्लिक करने के बाद में अगर आप ये राइट साइड में देखोगे तो आपको यहाँ पे दोनों चीजें दिखेंगी। क्या क्या है सर? रेफरेंस रीडिंग मटेरियल और ई बुलेटिन। इसमें आपको एमसीक्यूज दिए हुए हैं कुछ कुछ, और इसमें अगर मैं बात करूंगा तो जो आपके पास में हार्ड कॉपी में बुक आने वाली है जिसके लिए आपको हजार रुपए पे करना है, वो आपको पीडीएफ में दिया हुआ है, वो आपको यहाँ पे पीडीएफ में दिया हुआ है। तो इसी से आपका काम जो है वो मैक्सिमम केसेस में हो जाता है। बट स्टिल अगर आपको चाहिए तो फिर आप क्या कर सकते हैं, जैसा ये है वैसे का वैसा रहने दीजिएगा, तो आपको ये हजार रुपए एक्स्ट्रा यहाँ पे पे करने पड़ेंगे, ठीक है। और फिर इसके बाद में CSEET की जो फीस है वो कितनी है, पंद्रह सौ रुपए। तो पंद्रह सौ रुपए ये कंपलसरी है, पांच सौ रुपए ये कंपलसरी है। अगर आप ये चूज करते हो तो हजार रुपए और लगेंगे, यानी कि तीन हजार रुपए। और अगर आप ये चूज करते हो तो इसमें हजार रुपए और लगेंगे। लेकिन ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे क्या कहा गया है, please note that the classroom teaching fees taken at the time of registration fees is only advance fees. यानी कि ये जो हजार रुपए आप यहाँ पे पे कर रहे हो सिर्फ और सिर्फ एडवांस वाली फीस है। You are required to remit the balance fees at your respective regional chapter office. आपको आगे चल के बता दिया जाएगा कि आपके चैप्टर ऑफिस में कितनी फीस ली जा रही है, तो वो फीस आपको वहां पे क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। गॉट the point? चलिए फिर इसके बाद में वापस आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। इस पे क्लिक करने के बाद में आपका लगभग लास्ट पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, क्या, डॉक्यूमेंट अपलोड। यहाँ पे आप फोटो अपलोड करेंगे, यहाँ पे आप सिग्नेचर अपलोड कर देंगे, फिर इसके बाद में यहाँ पे आपके जो डॉक्यूमेंट है ये अपलोड हो जाएंगे। और ये सब करने के बाद में आप जब कंप्लीट कर लोगे तो अगले वाले पेज पे जाओगे जिसमें आप प्रीव्यू कर लोगे, सब चीजें प्रॉपर है क्या, जिस जगह पे जो चीज होनी चाहिए थी वही आई है क्या। ये सब करने के बाद में लास्ट का आपका ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा कौन सा, पेमेंट करने वाला, तो वहां जाके आप पेमेंट कर देंगे। पेमेंट करने के बाद में जो रिसिप्ट आपका होगा वो रिसिप्ट आपको वहां पे मिल जाएगा। और उस रिसिप्ट के ऊपर अगर आप देखोगे तो जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हमने पहले देखा था यही रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो आपको वहां पे दोबारा से दिया हुआ मिलेगा, ठीक है। आप उसको अपने पास में सेव करके रख लेना। Please don't wait for any mail और एनी एसएमएस, ठीक है। चलिए भाई साहब, तो ये हो गया आपका रजिस्ट्रेशन करने का तरीका। सर सिलेबस क्या क्या रहेगा, तो ये बहुत ध्यान से देखिए भाई साहब, ये है आपका सिलेबस। कुल मिला के अगर मैं बात यहां पे करूं तो आपका एक ही पेपर जो है वो आने वाला है, single paper will be there, एक ही पेपर आपका होने वाला है। इस एक पेपर के लिए कुल मिला के चार सब्जेक्ट्स हैं जिनकी स्टडी जो है वो आपको यहाँ पे करनी पड़ती है। सर कौन से चार सब्जेक्ट्स हैं सर? तो देखिएगा, सबसे पहले बिजनेस कम्युनिकेशन, इस क्वेश्चन, इस पेपर के अंदर यानी सब्जेक्ट के अंदर आपके 35 क्वेश्चन आएंगे और 50 मार्क का ये आपका क्या होगा, सब्जेक्ट होगा। दूसरा legal aptitude and logical reasoning, जिसमें से लीगल एप्टीट्यूड जो आपका होगा ये अब आपका 25 मार्क्स का हो चुका है, 25 मार्क का ये होगा और 25 मार्क का आपका ये होगा, ठीक है। क्या क्या नाम दिया, legal aptitude and logical reasoning, इसमें भी 35 क्वेश्चंस होंगे और 50 मार्क का आपका ये पेपर जो रहने वाला होगा। फिर इसके बाद में आपका है इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस इन्वायरमेंट, क्या नाम दिया गया, इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस इन्वायरमेंट, ठीक है। इसमें सर सेम इकोनॉमिक्स जो है वो आपका 25 मार्क्स का और बिजनेस इन्वायरमेंट की बात अगर आप करोगे तो ये भी आपका कितना 25 मार्क्स का।
यानी कि कुल मिला के 50 मार्क का ये होगा, 35 क्वेश्चन आपको यहाँ पे आएंगे। फिर इसके बाद में करंट अफेयर और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात अगर मैं यहाँ पे करूंगा तो जो करंट अफेयर आपका है वो 30 मार्क का और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथमेटिक्स जो आपका होगा ये आपका रहेगा 20 मार्क्स का। यहाँ पे भी 35 क्वेश्चन है और कुल मिला के 50 मार्क का पेपर जो है वो यहाँ पे आपका रहने वाला होगा। यानी कि कुल मिला के 200 मार्क का, मार्क का आपका पेपर जो है वो यहाँ पे रहेगा। सर एक पेपर चार सब्जेक्ट और चार सब्जेक्ट में अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूं तो 140 क्वेश्चंस है और कुल मिला के 200 मार्क्स का आपका यहाँ पे पेपर होगा। और इसको अगर आपको पास करना है तो क्या करना होगा, आपको 100 मार्क्स जो हैं ये आपको यहाँ पे लाने पड़ेंगे। 200 में से 100 मार्क्स जो है वो आपको यहाँ पे लाने पड़ेंगे अगर आपको एग्जाम जो है वो क्या करना है, पास करना है तो। लेकिन हाँ, एक बात और ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे आपको 100 लाने हैं, बट अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पे आपको 50 में से लेके आने हैं कितने, 20, 50 में से 20, 50 में से 20, 50 में से 20। यानी कि अगर मैं इंडिविजुअली बात करूं तो 40%, 40%, यहां पे भी आपका 40% और यहां पे भी आपका कितना 40%। लेकिन अगर मैं एग्रीगेट की बात यहां पे करूंगा तो आपको पूरे 50% मार्क्स जो हैं वो यहां पे आपको लाने पड़ेंगे। यानी कि अगर हम यहां पे पासिंग क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे तो क्या कहा, एक सब्जेक्ट में आपका 40% आना चाहिए। और बोले भाई साहब अगर मैं एग्रीगेट की बात करूंगा यानी कि पूरे के पूरे एक पेपर की बात करूंगा तो 200 में से आपको 100 मार्क्स जो है वो लेके आने रहेंगे। ठीक है, सब प्रिपरेशन को स्टार्ट कैसे किया जाए भाई साहब, कैसे हमें अपना जो पढ़ाई है वो यहाँ पे स्टार्ट जो है वो करना चाहिए। तो भाई साहब इसके लिए और इस पॉइंट के लिए, दोनों के लिए मैं एक ही पॉइंट यहाँ पे बताऊंगा, क्या कि जब CSCARTINDIA है आपके साथ तो डरने की है क्या बात। सिंपल तरीके से आज जब आपने ये वीडियो को देखना यहाँ पे स्टार्ट किया है, अब से लेके आगे चल के जब तक कि आपका एग्जाम नहीं हो जाता, आप सिर्फ उतना काम कीजिएगा जितना आपको CSCARTINDIA जो है वो यहाँ पे कहता है। I promise you कि एक सिंगल रुपए की फीस आपको पे नहीं करनी पड़ेगी और आपका जो पूरा का पूरा CSWT होगा वो सिर्फ पास नहीं होगा, बल्कि सर ऐसे पास होगा कि आराम से 150 प्लस मार्क्स जो है वो आप लेके आ सकते हैं अगर ईमानदारी से सारी की सारी बातें आपने फॉलो करी तो। राइट सर क्या क्या चीजें रहेंगी यहाँ पे, तो ये बहुत ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले CSCARTINDIA ने जस्ट अभी अभी नवंबर 2024 के एग्जाम के लिए लाइव बैच स्टार्ट किया है इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आपको करना क्या है, आपको सिंपल तरीके से जो CSCARTINDIA का यूट्यूब चैनल है आपको इसको सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन जो आपको दिया गया उसको आपको क्लिक कर देना है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप जाओगे तो CSCARTINDIA का जो व्हाट्सएप का ग्रुप है वो ग्रुप का लिंक आपको दिया हुआ है, आप वहां पे जाएंगे और फिर उसके बाद में आप यहां पे ग्रुप को ज्वाइन कर लोगे। ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद में आप जाइएगा डिस्क्रिप्शन में। जब आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो जितनी भी अभी तक की क्लासेस हो चुकी हैं, कितनी हुई है, 5 क्लासेस हुई हैं, 5 या 6 क्लासेस हुई होंगी, 6-7 क्लासेस जो आपकी हुई होंगी, ठीक है, जब तक आप ये वीडियो देखोगे तब तक, ठीक है। तो आप सिंपली इसके ऊपर क्या कर दोगे, क्लिक कर दोगे। जैसे ही आप इस चीज के ऊपर करते हो क्लिक, जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहां पे दिखाई देगा, जस्ट अ सेकेंड, जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको वहां पे ऐसा पेज जो होगा वो यहाँ पे ओपन होगा, ठीक है। जैसे ये ओपन हुआ आप थोड़ा सा नीचे जाइएगा, नीचे जाते ही आपको पूरा का पूरा जो प्लेलिस्ट होगा वो यहाँ पे दिखाई दे जाएगा। Sir legal aptitude, economics, logical reasoning, current affair, फिर क्यूए, फिर उसके बाद बिजनेस एनवायरनमेंट एंड कम्युनिकेशन, ठीक है। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। जितनी क्लासेस आपकी अभी तक की हो चुकी है वो आप यहां से कंप्लीट कर लेंगे। और उसके बाद में जो लाइव वाली क्लास है, अगर इसके बारे में मैं बात करूं, ध्यान दीजिएगा, फिलहाल आपका लीगल एप्टीट्यूड, फिर इसके बाद में आपका मैथमेटिक्स, फिर इसके बाद में आपका बिजनेस कम्युनिकेशन, ये तीन सब्जेक्ट की जो क्लासेस हैं ये आपके शाम के टाइम पे होती है। शाम को छह बजे आपका रहेगा लीगल एप्टीट्यूड, शाम को साढ़े सात बजे आपका होगा मैथमेटिक्स, रात को नौ बजे आपका रहेगा बिजनेस कम्युनिकेशन। यानी कि दिन भर में सिर्फ तीन घंटे का समय जो है वो आपको देना है CSWT को, और आपका एग्जाम पास करवाने की जिम्मेदारी जो है वो हम अपने सर पे लेते हैं। Got the point? फिर इसके बाद जैसे ही आपके तीन सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएंगे तो उसके बाद में हम अगला पड़ाव जो स्टार्ट करेंगे, जिसमें कि अगले तीन सब्जेक्ट जो कि है economics, logical reasoning, business environment and इसके साथ में करंट अफेयर। ये आपका कब स्टार्ट होगा? अगस्त महीने का जो एंड वाला टाइम होगा तब आपका स्टार्ट जो है वो हो जाएगा। Got the point? इसके अलावा जूम के ऊपर या फिर यूट्यूब के ऊपर ही आपका डाउट सॉल्विंग सेशन जो है वो भी रहेगा। और इसके अलावा अगर मैं बात करूंगा तो आपका लाइव क्विज रहेगा, जैसे ही आपका कोई चैप्टर कंप्लीट हो जाता है किसी भी सब्जेक्ट का, उसके तुरंत बाद के अंदर। गॉट द पॉइंट? ठीक है साहब। इसके अलावा एक चीज मैं आपसे और कहना चाहूंगा कि फटाफट से जाएंगे इंस्टाग्राम पे, और इंस्टाग्राम पे जाके सबसे पहले टाइप करेंगे CSCARTINDIA, ये टाइप करेंगे और इस चैनल को आप यहां पे क्या कर लेंगे, यहां से फॉलो का बटन जो दबा देंगे। ये करने के बाद में आप यहां पे क्लिक करोगे, जैसे ही आप क्लिक करोगे तो चार ब्रॉडकास्ट के जो चैनल है वो आपके यहां पे स्टार्ट होंगे। इसमें से जो लास्ट वाला चैनल आपको यहां पे दिखाई देगा जिसका नाम क्या है, CSWT नवंबर 2024 एग्जाम्स, ठीक है। तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और इसको आप सिंपली क्या कर लेंगे, ज्वाइन कर लेंगे। क्योंकि सर आगे चल के जब आपका लाइव रेगुलर बैच कंप्लीट हो चुका होगा तो CSCARTINDIA सेम उसी पैटर्न में, जिस पैटर्न में आपका ICSI मॉक टेस्ट लेता है, उसी पैटर्न में CSCARTINDIA जो है वो अग्नि परीक्षा लेता है। सर अग्नि परीक्षा में क्या होता है, आपको एक एक्सपीरियंस मिल जाता है कि फाइनली हमारा जो पेपर होने वाला है वो किस तरीके से होने वाला है, सर उसके जो क्वेश्चंस है वो किस लेवल के आने वाले हैं, और उन क्वेश्चंस को अगर सॉल्व करना है तो हमें किस लेवल की प्रिपरेशन जो है वो वहां पे करनी है। आपका जो कॉन्फिडेंस होगा वो वहां पे बूस्टअप होगा। कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस होंगे जो कि आउट ऑफ द सिलेबस वाले होंगे, लेकिन CSCARTINDIA की फैकल्टी को इस बात का अंदाजा है, अंदेशा है कि शायद वो क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आ सकता है, तो वो भी वहां पे दिया गया ताकि उसकी भी प्रैक्टिस वहां पे हो जाए। लेकिन सर उस अग्नि परीक्षा मॉक टेस्ट को सॉल्व करने के लिए जो आपका लिंक रहेगा ऐप का, फिर जो यूजर आईडी और पासवर्ड रहेगा वो आपको कहां पे मिलने वाला है, वो आपको यहीं पे मिलने वाला होगा, और या तो फिर वो आपको व्हाट्सएप पे मिलने वाला होगा। तो फटाफट से वो ज्वाइन जो है वो आप क्या करेंगे, कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद में ध्यान दीजिएगा, अगर मैं रोड मैप के बारे में बात करूं तो जैसा मैंने आपसे कहा, आपका प्रिपरेशन CSCARTINDIA के प्लेटफॉर्म पे एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि कम से कम 7 से 8 बार या उससे भी ज्यादा बार करवा के दिया जाता है। सर फॉर एग्जांपल जुलाई और अगस्त ये 2 महीने की बात अगर मैं करूंगा तो यहां पे सबसे पहले लाइव रेगुलर बैच, फिर इसके बाद में चैप्टर वाइज आपका क्विज, फिर इसके बाद में अगर मैं सितंबर 2024 की बात करूंगा तो लाइव ब्रह्मास्त्र रिवीजन बैच, फिर इसके बाद में अगर मैं अक्टूबर और नवंबर वाले महीने की बात करूंगा तो यहां तो भाई साहब आपका खतरनाक घमासान स्टार्ट होगा, जिसमें कि सबसे पहले मैराथन। इसमें क्या होगा सर, सुबह बैठेंगे पढ़ाई करने के लिए और रात को जब तक कि आपका पूरा सब्जेक्ट खत्म नहीं हो जाता हम उठने वाले नहीं होंगे। यानी कि एक दिन के अंदर पूरा एक सब्जेक्ट जो आपका होगा उसको हम यहाँ पे खत्म कर देंगे, यानी कि 5 डेज के अंदर पूरे पांचों के पांचों जो टॉपिक आपके होंगे सब खत्म, ठीक है। फिर उसके बाद में आपने सेम डे मैराथन दिया तो सेम डे आप अग्नि परीक्षा मॉक टेस्ट जो उसको भी सॉल्व करेंगे। फिर इसके बाद में जैसे ही आपका मैराथन और अग्नि परीक्षा खत्म हो जाएगा तो यहां पे आएगा आपका बूस्टर क्लास। ये क्या है सर, ये आपके वन लाइनर्स हैं, आपके आईसीएसआई के स्टडी मटेरियल के बेसिस पे CSCARTINDIA की फैकल्टीज ने अलग से बैठ के आपके लिए वन लाइनर्स को यहां पे प्रिपेयर किया, जिसके ऊपर इस बात का डाउट है कि एमसीक्यूज बन सकते हैं, कौन से पॉइंट पे क्या एमसीक्यू बन सकता है उसको आप अंडरलाइन किया हुआ वहां पे देखेंगे और उसका अलग से क्लास जो है वो वहां पे आप करेंगे। फिर इसके बाद में ई बुलेटिन आईसीएसआई हर महीने कुछ एमसीक्यूज सजेस्ट करता है कि ये एमसीक्यूज आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाए, तो इनको हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। सर एक दो महीने के नहीं बल्कि कम से कम पिछले 36 महीने यानी कि 3 साल के जो आपके एमसीक्यूज होंगे वो हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने वाले होंगे। फिर इसके बाद में आईसीएसआई की जो एमसीक्यू वाली बुक है जो आपके पास में प्रिंटेड फॉर्मेट में आती है, उसमें काफी गलतियां वगैरह जो वो भी मिलती है, तो वो हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे। और फिर इसके बाद में फाइनल डे के जस्ट एक दिन पहले आपका रहेगा महामैराथन। सो इसमें क्या होगा, इसमें वो सिलेबस जिसको कि आपने यहाँ पे 2 महीने बैठ के कंप्लीट किया, सर वो सिलेबस जिसको आपने यहाँ पे महीने भर में रिवाइज किया, वो सिलेबस जिसको आपने यहाँ पे दिन भर में रिवाइज किया, फिर आधे दिन में रिवाइज किया, इस सिलेबस को आप यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 2 घंटे पर सब्जेक्ट के हिसाब से रिवाइज करोगे ताकि पूरा का पूरा सिलेबस जो है वो एक ही दिन में आपका क्या हो जाए, कंप्लीट हो जाए। और अगले दिन जब आपका एग्जाम होगा उस दिन पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में कि सर अब तो मेरा एग्जाम जो है सिर्फ मैं पास नहीं बल्कि बहुत ही बढ़िया मार्क्स से पास करने वाला हूं, ये कॉन्फिडेंस जो है वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है सर, यहाँ पे बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं तो जैसा कि मैंने आपसे कहा आपका प्रिपरेशन एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, सात बार, आठ बार, नौ बार, 9 टाइम्स कम से कम अगर मैं बात करूं तो 7 प्लस टाइम्स आपका जो प्रिपरेशन है वो इस प्लेटफॉर्म पे होता है, और वो भी टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि ना यहां पे आपको फीस पे करनी है, ना यहां पे फीस पे करनी है, ना यहां पे फीस पे करनी है, और ना ही इनमें से किसी भी जगह पे आपको फीस पे करनी है। Are you getting the point? तो भाई साहब फटाफट से मुझे बता दीजिएगा कि अगर इस लेवल की प्रिपरेशन हम लोग करने वाले हैं, अलग-अलग एंगल से अगर पूरा सिलेबस हम गो थ्रू करने वाले हैं, तो क्या कहीं पे भी कोई गुंजाइश बच जाएगी कि हमारा एग्जाम जो है वो पास ना हो? मुझे नहीं लगता।
तो क्या अब हम यहाँ पे मिलकर डिसाइड कर सकते हैं कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं? कमेंट सेक्शन में आप सभी लोगों के द्वारा हो जाना चाहिए कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। मिलते हैं क्लासेस के अंदर। Till then take care, bye bye and love you.